वेलकम, रूबी के किचन में वेलकम, आज हम बहुत मज़ेदार सा इंस्टेंट पॉट में मत्का गोश, कुना गोश बना रहे हैं अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाल सब्सक्राइब का बटन दबाएं बराबर पर ये बैल का जो आइकॉन है इसको दबाने से आपको मेरी रेसिपी सबसे पहले फ्री में देखने मिलेगी वीडियो अच्छी लगे थम्स अप दें अच्छा देखें मेरा सौटे मोड पर इस वक्त है इंस्टेंट पॉट अब इसमें हम आधा कप तेल डालते हैं अब मेरे पास ये देखें डेड़ पाउंट के आसपास ये गोट है लेकिन ये इसके लिए मैं बताती चलूं के ये गोश्ट की इंपॉर्टेंट्स बहुत है बड़े बड़े चंक्स होने चाहिए और ये गोश्ट या तो आप निहारी वाले यूज़ करेंगे या फिर पुट का यूज़ करेंगे आप अपने बुचर से जाके कहेंगे कि आपको कुणना गोश्ट बनाना है मटका गोश्ट बनाना है तो वह खास है आपके लिए इस तरह की बोटिया जो कि हड़ी की साथ और ये एक अलग सा पॉश्ट होता है उससे बनता है तो मज़ेदार भी लगता और एक्चुली इसकी इंपॉर्टेंट स्वीसी से है तो चले मैंने बहुत लेक्टर दे दिया आप मैं डालती हूं गोश्ट अपना अंदर इंस्टेंट पॉट में या आपके कुकर में जब आप बनाएंगे तो जाहरे टाइम आपका बहुत बच जाएगा और अगर आप पतीले में बनाते हैं तो नो प्राबलम बस टाइम थोड़ा जादा लगेगा बाकी रेसिपी तो वही रहेगी देखें इस पॉइंट पर को जाहरा पिंक नहीं है मीच जब हम एक टी स्पून इसमें जिंजर पेस्ट और एक टी स्पून गालिक पेस्ट डाल देंगे यह बड़ा सिंपल सा है लेकिन बहुत मज़ेदार है और बहुत वैल्यूबल है अक्सर जगा शादियों पर भी होता है और एक जमाने में इसको मटके पर बनाया जाता था और अभी बना सकते हैं लेकि जाहरे बड़ी-बड़ी दावतों वगरा में जब बनता है तो जाहर अब वही होता है मज़ेदार सा लगता है देखें हमारे जिंजर गारलिक के साथ भूलते वे दो तीन मिनिट हो गए अब इसमें हम अपने आधा कप प्यास डाल देते हैं फ्राइड अनियन आधा कप एक दो टेबल स्पूल पानी डाल रहते हैं इससे ही होगा कि अनियन जो है वो अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगी गोश में चलें आब हम जो है इसमें मसारे डालेंगे देखें स्पाइस कुछ यूं है एक टीस्पून जो है लाल मिच का पावडर है देर टीस्पून जो है जो है नमक है कोटर टीस्पून यानने 1,4 टीस्पून जो है गरम मसाला पावडर हैा लुव मॉर्ण कशमिरा लाल मिच है और एक टेबल स्पून धनिया झाल नगाल इस अशन को अब है इसको हम भूनेंगे विफ ल्यूकि एक टेबल स्पून यह जो बी और पाले değer ग्ता कि हमारे गमारे जलना जाएंअगर और घर सीधा मत्का जोट एक तरखी से था कि मुद्रान जोटा है ओटा होता है फुड़ा आप बुना ओता है प्ता हुड़ा मुरगन होता है और मतका कोज जो होता है वो थोड़ा सा शोर्वे वाला होता है लेकिन बेसिकली इसमें ना दही पड़ता है ना टेमाटर पड़ते हैं बलके मैं तो कहूंगी कि जब आप यह बनाएंगे और खाएंगे तो आपको लगे का यह नेहरी की बहन है बिना effort के एक अलग सा टेस्ट लेकिन कुछ similarity दोनों की है ऐसा same family लगता है और फिर simple भी है थोड़ा थोड़ा एक अच टेबल स्पून पानी डाल कर और इसको भूनते जाएंगे कि अचले लास्ट हमें एक टेबल स्पून पानी डाल देते हैं और तो हमने इस्तमाल कर लिया है आलमोस्ट वन कप पानी इसको भूनने के सिलसले में कि देखे हमारे गोश्ट की भुनाई तो बहुत अच्छी सी हो गए है और अब हमारा तेल उपर आ रहा है तो अब हम इस पॉइंट पर अपना पानी डाल देते हैं यह मैंने तीन कप लिया है देख मैं बताती हूं मैंने कितना डाला है इसको खिला लें अच्छी तरह ताक अब हम इसको अपना पंडरा मेंट के टाइमर पर लगाते हैं चले इंस्टेंट पॉट को बन करते हैं और सबसे पहले विसल को भूमा देते हैं ताकि भूलना जाए वैंट पर नहीं रखना है हमें प्रेशर पर रखना है यह वारा जो सौटे का मोड है उसको हम कैंसल करते है आफ हो गया अब हम अपना प्रेशर कुफ का बटन दबाते हैं और अपना टाइमर बढ़ाते हैं हमें रखना है यह 14 मिनिट पर ठीक है तो मिलते हैं 14 मिनिट के बाद अच्छा देखे हैं हमारा टाइमर आफ हुए वे ट्वेंटी-फूर मिनिट्स हुई है इसको वेंट करते हैं स्टीम में से बढ़ी अच्छी खुश्बूएं आ रही है चले जी हम खोल के देखते हैं हुँ बड़ा अच्छा सा लग रहा है और देखें आप बोटी में आपको बताऊं कितनी अच्छी सी टेंडर हो गई है यह देखें हाथ लगा है उससे पहले ही यह पॉल हो रही है यह हमें इसी तरह का चाहिए जैसा निहारी का कैसा होता है बड़ा सौफ सौफ सा तो और यह बोटियां साबत नजर आनी चाहिए और फिर यह इतना गलाव होना चाहिए तीन टेबल स्पून गेहु काटा आप मैदा भी यूज कर सकते हैं मैंने गेहु काटा लिया तो इसमें थोड़ा सा नहारी की तरही पानी डालेंगे यह तकरीवन एक कप पानी है तो मैं इसम अच्छा देखें हमारी अब गोलियां नहीं इसमें यह मेक्शोर करना है हमें तो अधा कप डाला था पहले लेकिन कभी भी एक साथ सारा पानी नहीं डाल देने का होगा क्योंकि वना तो गुट्लियां खतम नहीं होगी एक दो टेबल स्पून और डाल देते और इसको अच अच्छा देखें तो अब हम आटा डालने से पहले वो तो टाइमर तो हमारा ओफ हो गया था प्रैशर कुक का जो था मोड उसको हम कैंसल करेंगे और हम अब हमाई पस दो आप्शन है हम तो की पॉम में भी डाल सकते हैं अगर हमें टाइम जादा है तो और हम सौटे में भी और वाम पर होगा तो अच्छी बात है कोई प्रॉब्लम नहीं चलेंगे हमारा चला गया इसमें और अब लास्ट हमारी आइटम है वह है तीजपूल काला जीरा ये मतका गोश्टी जान तो ये इस वक हम डालेंगे हाथ में लेके और थोड़ा साइसको मसलेंगे हलका हलका सा कुछ साबत रहेगा कुछ मसल जाएगा और ये इसमें लास्टी ये पढ़ जाएगी है अब बस हम इसको सिमर पर डाल दोते हैं तो पांच मिनिट हमने सिमर ने रखते और हम बंखर देते हैं अपने कवर कर देते हैं इसको आज कैंसर करते इसको और करते हैं को कि अच्छा लग रहा है करते हैं इसको चले हम अपना गारिशन करते हैं थोड़ा सा से लांटरो और यह तो इसी हरी मिर्चे हैं जूलियन जिंजर देखा कितने कम स्पाइसे से कितना एफर्टलिस जबदस सी एक दावतों वाली डिश बन गई प्लीज ट्राइ कीजिएगा ऐसी खतनाग खुश्बू है और जाइका तो आप खाएंगे जब आपको पता चलेगा चले चलती हूं दौाओं में याद रखिएगा लव यू आल बाई